नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे clamping devices के बारे में। Clamping devices क्या होते हैं? जो कि वर्क पीस को होल्ड करने के काम आते हैं, ईजिली होल्ड करने के काम आते हैं और वापस उसको फिर से रिमूव करने के काम आते हैं। तो बहुत ही इजी वे में जो क्लैंपिंग और डी क्लैंपिंग करने के काम आते हैं उनको हम लोग Clamping devices बोलते हैं। दूसरा, ये प्रोडक्शन को जो है इंक्रीज कर देते हैं इस वजह से, क्योंकि काम क्विक टाइम पे होगा। तीसरा, टोटल जो प्रोडक्शन पे कॉस्ट लगनी है उस कॉस्ट को डिक्रीज कर देते हैं, ये भी इनका बेनिफिट है। और सबसे मेनली जो इसका इनका बेनिफिट रहता है Clamping devices का, वो होता है क्वालिटी इंप्रूव करने का। ये क्वालिटी को बहुत ही क्विक टाइम में इंप्रूव कर देते हैं, क्योंकि जहां पे हमें जिस पोजीशन पे वर्क पीस को फिक्स करना है तो उसी पोजीशन पे ये वर्क पीस को आसानी से फिक्स कर देते हैं। तो ये फंक्शन होता है क्लैंपिंग का, Clamping devices का। तो Clamping devices जैसा इसमें मेंशन किया हुआ, लिखा हुआ है कि these are those devices which are used for easy clamping and declamping of work piece. तो इसका मतलब क्लैंपिंग और डी क्लैंपिंग के काम आता है बिल्कुल आसानी से। अब इसके टाइप्स की बात कर लेते हैं हम लोग कि कौन कौन से क्लैंपिंग के डिवाइसेज होते हैं। जैसे सबसे पहला होता है कैम टाइप। इट मीन्स ये एक कैम ऑपरेटेड टाइप डिवाइस होता है, क्लैंपिंग डिवाइस होता है। किस तरह से हम लोग इसको सिंपली वे में ऑपरेट करते हैं, जैसे ये फिगर दिख रहा है इसमें, तो हमें ये वर्क पीस है, इस वर्क पीस को फिक्स करना है। तो इस वर्क पीस को फिक्स करने के लिए हमने इस जो कैम टाइप क्लैंपिंग है ये की हुई है। तो यहां से ये जो एक तरह का लीवर जो दिख रहा है इसको हम प्रेस करेंगे। जैसे ही प्रेस करेंगे तो ये क्या होगा, ये ऊपर उठेगा और इसके नीचे वर्क पीस को हम लोग जो है पुट कर देंगे, लगा देंगे। फिर इसके बाद इसको वापस रिलीज कर देंगे। रिलीज करते ही ये वापस जो है इसको टाइटली होल्ड कर लेगा, यानी कि जैसे वर्क पीस रखा तो इट मीन्स आसानी से इसकी सहायता से इसको जैसे प्रेस किया तो जगह हो गई, वर्क पीस हमने रखा, वापस छोड़ा तो इसने वर्क पीस को आसानी से होल्ड किया, तो बहुत ही आसानी से ये वर्क पीस को होल्ड कर लेता है। ये जो है इसका क्लैंपर है, यानी कि क्लैंप करने में मदद करता है, और ये इसकी कैम है और ये इसका इसमें जो है हम लोग वर्क पीस को होल्ड करेंगे। दूसरा जो टाइप है वो होता है strap type clamp. Strap type clamp जैसा इसमें दिख रहा है कि एक हमने यहाँ पे जो स्ट्रैप लगा दी है और वो जो ऑपरेट होगा वो with the help of a nut, यानी कि ये एक तरह से जो नट और बोल्ट का प्रिंसिपल है उस तरह का काम करेगा। इस नट को हम लोग ओपन करेंगे, स्प्रिंगिंग एक्शन जो है वो नीचे लगी रहती है स्प्रिंग, तो स्प्रिंगिंग एक्शन पे किस तरह से वर्क करेगा कि जैसे नट को हमने ओपन किया तो ये स्प्रिंग की वजह से इसको एकदम से क्या करेगा, जो एनर्जी इसने रिलीज करेगा वापस, जो प्रेस करने के बाद जो एनर्जी इसने गेन की थी उसको रिलीज करेगा, तो ये क्या होगा, ऊपर उठेगा, तो वर्क पीस को हम लोग क्या करेंगे, रिमूव कर देंगे। और वर्क पीस को रिमूव करने के बाद फिर जैसे वर्क पीस अडॉप्ट करना है तो ये इसी पोजीशन में है, तो वर्क पीस लगाया, इसको वापस हमने टाइट कर दिया, तो इस तरह से वो वर्क पीस आसानी से ये होल्ड कर लेता है। नेक्स्ट जो टाइप है हमारे पास वो है simple bench vice. Simple bench vice जैसा जो कि बेंच पे लगा रहता है, जिसमें दो वाइसेज रहते हैं या दो जा रहते हैं। एक जो जा रहता है वो फिक्स्ड जा रहेगा और दूसरा जो जा रहेगा वो मूवेबल जा रहेगा। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें मशीन पे, तो ये जो नीचे वाला जो बेस है, जैसा कि वो वहां पे टेबल पे लगा रहता है, तो यहाँ पे ये जिग या फिक्सचर की बॉडी रहती है। तो वर्कपीस को हमें इस तरह से होल्ड करना है, तो मूवेबल जो क्लैंप है उसमें वो हैंडल लगा रहेगा और बीच में से उसकी सहायता से हम लोग क्या करेंगे, इसको मूव करके और वर्कपीस को आसानी से फिक्स कर देंगे। तो ये बेसिक फंक्शन रहेगा बेंच वाइस का। नेक्स्ट जो है वो होता है screw type clamp. Screw type clamp as the name indicate कि जो clamping होगी वो हमारी एक स्क्रू की सहायता से रहेगी। ये जो स्क्रू लगा हुआ है, तो ये स्क्रू टाइप अलग अलग टाइप के हो सकते हैं, सिंगल स्क्रू भी हो सकता है या फिर हमारे पास मल्टीपल भी हो सकता है। मल्टीपल से मीनिंग यानी कि जो डबल हम लोग इसमें स्क्रू लगा के और फिर आसानी से वर्कपीस को क्लैंप कर सकते हैं। इसमें नीचे जो वर्कपीस है इसको होल्ड करके दिखाया हुआ है, तो इसमें समझते हैं जो ये नीचे का जो बेस है ये फिक्सचर बॉडी रहती है या फिर जिग बॉडी रहती है। यहाँ पे बीच में ऐसा प्रोविजन किया होता है ताकि ये लोकेटिंग की पिन लग सके। इन लोकेटिंग की पिन का बेसिक फंक्शन क्या होता है कि अकॉर्डिंग टू वर्कपीस हम लोग इनको लगा सकते हैं। उस पर आसानी से वर्कपीस जो है वो रखा जाएगा। आसानी से वर्कपीस रखने के बाद फिर हम लोग क्या कर सकते हैं, इसमें जो है इस स्क्रू की सहायता से होल्ड, इसको टाइटली होल्ड कर सकते हैं। तो इसको हम लोग जो है मूव करेंगे, घुमाएंगे इसको, घुमाने के बाद ये नीचे इसको टाइटली होल्ड कर देगा। इसके बाद वापस उसको वो रिमूव करेंगे, रिमूव करने के बाद फिर इसको हटा लेंगे, तो नया वर्कपीस इस तरह आसानी से लगा सकते हैं। तो ये इसका फंक्शन रहेगा स्क्रू टाइप क्लैंप का। इसका मतलब ये एक स्क्रू के प्रिंसिपल पे ऑपरेट रहेगी। नेक्स्ट जो होता है वो होता है hook type clamp. Hook type clamp से मीनिंग क्या है कि जो हुक है हमारे पास, वो हुक दोनों जो साइडें हैं इन साइड में हुक लगा हुआ है, उस हुक की सहायता से हम लोग आसानी से वर्कपीस को होल्ड कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे इस साइड में भी लगा हुआ है और इस साइड में भी हमारे पास वो लगा हुआ है, तो दोनों साइड में हुक लगा के आसानी से किसी वर्कपीस को, इस तरह का कोई वर्कपीस है उसको हम होल्ड कर सकते हैं। और सिंगल साइड में भी ये हो सकता है। तो इसको clamping किस तरह से करते हैं, ये नीचे एक स्क्रू लगा रहता है, यानी कि नीचे एक नट लगा रहता है, उस नट को ओपन करते हैं और उस नट को ही क्लोज करते हैं। तो ओपन करने के बाद होता है तो ये ऊपर की साइड उठ जाएगा और फिर हम लोग वर्कपीस को आसानी से रिमूव कर लेंगे। डबल में है तो दोनों में ओपन कर लेंगे और फिर फाइनली इसको रिमूव कर देंगे। और यहाँ पे जो होता है रिमूव करने के बाद फिर वापस दूसरा जैसे वर्कपीस लगाना है तो उसको लगाएंगे और लगाने के बाद इनकी सहायता से उसको टाइट कर देंगे। तो ये बेसिक फंक्शन होता है हुक टाइप क्लैंप का।
नेक्स्ट जो होता है C type clamp. C type जो क्लैंप है वो इन दोनों से थोड़ा डिफर रहता है और जो सी टाइप क्लैंप है उसके अंदर ये दिखाया हुआ है कि ये वर्क पीस इस तरह से होल्ड करते हैं। और कौन से टाइप के वर्क पीस हम लोग होल्ड करते हैं, जो वर्क पीस अंदर से होलो रहते हैं, इसका जो एंड रहता है उस पर एक नट लगा रहता है और ये जो यहाँ पे जो क्लैंप लगी रहती है वो क्लैंप सी टाइप की रहती है। सी टाइप से मीनिंग ऐसी क्लैंप जिससे आसानी से कोई होलो वर्क पीस है जिसका साइज इस नट से बड़ा है तो उस वर्क पीस को आसानी से इसकी सहायता से होल्ड कर लेते हैं। हम लोग इस नट को ओपन करेंगे। नट को ओपन करने के बाद जैसे ये वर्क पीस लगा हुआ है होलो वर्क पीस, तो वो इसमें से पूरा कंप्लीटली पास कर देंगे क्योंकि उसका जो डाया है होल का वो इससे बड़ा रहेगा। तो इसमें से यहाँ पे पास करके यहाँ वर्क पीस को ले आएंगे। वर्क पीस को लाने के बाद ये क्लैंप लगा देंगे और क्लैंप लगा के इस नट को टाइट कर देंगे। इस तरह से ये आसानी की आसानी से हम लोग इस तरह के जो वर्क पीस है जो होलो कंपोनेंट रहते हैं उसको होल्ड कर सकते हैं। जब वापस करेंगे तो इस नट को वापस हम लोग ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद फिर क्या करेंगे कि यहां से क्लैंप को रिमूव करेंगे और फाइनली क्लैंप को रिमूव करने के बाद वर्क पीस को भी रिमूव कर लेंगे। तो ये एक आसानी से जो होलो टाइप के वर्क पीस है उसको होल्ड कर लेगा। तो ये थे दोस्तों clamping devices. Clamping devices की क्या फंक्शन है और कौन कौन से टाइप के क्लैंपर्स क्लैंपिंग डिवाइस हम लोग यूज करते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।